हलो दोस्तों, वेलकम तो मोटर अक्टेन, मेरा नाम है रच्छे थिरानी और आज हम आपको बताने वाले हैं ताटा के 7-seater version H7X के बारे में, जो directly compete करेगी काफी exciting आडियो के साथ, तो मैं बहुत excited हूँ, क्या आप excited हैं, शुरू करते हैं आज का detail session दोस्तों, टाटा हारियर अगले साल गाड़ी launch करने वाला है इसे market में, और इसकी कीमत 16-21 लाक रुपे के बीच में रहेगी, अब ये गाड़ी का code name था है H5X, क्योंकि ये 5-seater version है, उसी तरह एक 7-seater version भी बन रहा है, जो इंडियन मार्केट में launch होने वाला है, एक साल के अ अंदर, after the launch of the Harrier, काफी जनों के सवाल थे कि Harrier का 7-seater काब आएगा, ये क्या price point पहेगी, क्या features ओफर किये जाएंगे इस गाड़ी में, चलिए इन सब बातों का खुलासा करते है हम, सबसे पहले हम ये समझते कि ये H7X क्या है, बेसिकली H5X का extended platform है, यानि कि उस platform को खीच बना दिया है, और साथ में इसमें 7 seatों का option मिलेगा आपको, ये गाड़ी जादा बड़ी रहेगी, of course इसमें engine भी शायदा करके बड़ा मिले, and you'll get a lot of features too, तो सबसे पहले ये समझते है कि ये H7X गाड़ी compete के इसके साथ करेगी, ये गाड़ी directly bang on जाएगी, with Toyota Fortuner, Mahindra XUV7 7OO, या इसका जो भी नाम आता है, Ford Endeavor, Skoda Kodiak, and Honda CR-V, तो ये segment अब बड़ा हो गया है, और Tata Motors भी इस segment में आ जाएगा, तो काफी लोग excited थे about the XUV7OO, अब आ रही है Tata की H7X, तो finally दो Indian manufacturers इस segment में आने वाले हैं, और ये segment को वो तोड़ देंगे, अब तो ऐसे ही लग रहा ह क्योंकि ये लोग का सबसे strongest point है कि ये गाडिया locally बनाते है, इस वज़े से उन्हें price benefit बहुत major मिलेगा, XUV7OO या Y400 जो इसका फिलाल code name है, वो चार से आठ लाक रुपे के बीच में आपको advantage देगा, over the Fortuner, Endeavor and the competition, और ये गाड़ी भी कुछ वैसा ही आपको offer करेगी, अब 21-26 या, 21-27 लाक में अगर आपको Tata की H7X मिलती है, जो 7-seater है, जादा features offer करती है, जादा space offer करती है, then why not look at it, या, बहुत अच्छी choice हो जाएगी आपके लिए, लेकिन आपको रुखना पड़ेगा क्योंकि इसका launch 2020 में होने वाला है, not before that, anytime, अब एक और चीज में यह diesel engine मिलेगा, पर यह जादा power बनाएगा, जितना मैं समझ जाएगा, at least 170 to 190 bhp of power बनाना चाहिए, with close to 400 newton meter of torque, यह same jeep compass के engine रहेगी, but definitely the power will be much higher, at the same time, यह गाड़ी 7-seater रहेगी, तो इसमें आपको बहुत सारे features मिलेंगे, साथ airbags आएगे, touch screen system रहेगा, reverse parking camera, android auto, apple car play, यह सब प्लस इसमें आपको ventilated seats मिलने चाहिए, आपको leather wrapped steering wheel मिलेगा, आपको बहुत कुछ extra मिलेगा, जो फिलाल Tata Motors segment में offer नहीं कर रहा है, यह गाड़ी proper 4x4 रहेगी, यानि की highly capable off-roader भी option में available कराई जाएगी, और इस गाड़ी की खासियत रहेगी, इसकी performance, space, quality, features, mileage, everything, अब यह भी बनाई जाएगी impact 2.0 design पे, यानि की जो इसका exterior look है, वो काफी हद तक H5X से मिलेगा, यानि की इसका जो front grill है वो पतला रहेगा, headlamps भी एकदम sleek रहेंगे, and overall front look काफी हद तक H5X या Harrier से male खाता हुआ रहेगा, with a differentiation for sure, Harrier से लंबी हो गई है, इसमें आपको 19 से 20 इंच क tires आएंगे, high ground clearance मिलेगा, roof rails मिलेगे, और rear से भी ये काफी cool दिखेगी, जी हाँ दोस्तों इसमें second row में भी अथी space मिलेगी आपको, और seats recline कर सकते हैं, captain seats का भी option आएगा इसके second row मे, and third row भी काफी spacious रहेगा, देखिए Hexa already spacious गाड़ी है, और ये Hexa से थोड़ी जादा लंब करेगी, higher price point पे भी आएगी दोस्तों इस वजे से, and at the same time, इसकी technology far superior एगी than the Hexa, अब Hexa की जो technology है, वो ladder frame है, वही पे इस गाड़ी में आपको जादा advanced technology मिलेगी, ये land road का platform यूज किया जाएगा, इसमें आपको terrain response system आएगा, जानी कि बहुत कुछ options मिलेंगे, snow mode, sand mode, rock mode, mud and ruts, काफी सारे ऐसे modes दिये जाएगे गाड़ी में, और आपका जो automatic है, वो Hyundai से लिया जाएगा, और ये 6-speed automatic रहेगा, वही पे जो manual हैगा, वो रहेगा 6-speed manual, तो overall गाड़ी बहुत exciting रहेगी, feature loaded रहेगी, and the most premium offering from Tata Motors, यानी कि आप land road ही खरीदे हो, with Tata Motor looks, जो इसे बहुत ही बढ़िया package बना देगी, अब दोस्तों ये बहुत ही गर्फ की बात है कि Indian car makers एक नहीं, दो आ जाएंगे इस segment में, Mahindra XUV 7OO या Y400 का launch है 19th November को, और ये गाड़ी का launch को एक साल से जादा है, पर definitely Tata Harrier पहले आगी, तो हमें एक अच्छा glimpse मिल जाएगा, of the entire product portfolio, of the upcoming SUV, मैं कहा पहलेड़ी हाइलाइट करना चाहूंगा, काफी हमारे readers ने हमारे साथ photo share किये, of Tata Sierra Nova, और काय कि क्या ये गाड़ी Indian market में आने वाली है, जी नहीं दोस्तों, unfortunately ये गाड़ी नहीं आने वाली है, मैं तो बहुत खुश होंगा अगर ये गाड़ी आगी, क्योंकि ये दिखने म और मुझे वो product बहुत interesting, fascinating लगता था हमेशा से, और अभी भी अगर वो आता है, then nothing better than that, पर फिलाल के लिए वो news सही नहीं है, दोस्तों, unfortunately मुझे बुरा लग रहा है, काफी लोग excited थे इस बारे में, पर फिलाल के लिए उगाड़ी का नाम सिफ H7X ही है, तो दोस्तों, आपको H7X कैसे लग रहा है as a product और क्या आप वाकई में इसके लिए रुकोगे, या आपको लगता है कि Fortuner, Endeavor जैसे products ही सही है वहाँ पे, और Indian manufacturers like Tata Motors और Mahindra को सेग्मेंट में नहीं गुषना चाहिए, मैं आपकी राइ के लिए रुका हूँ, बता दीजे हमें, टेक है guys, drive safe मिलेंगे कल फिर से, उमीद करते हैं आपने already subscribe button दबा दिया होगा, नहीं दबाया तो अभी के अबे दबाओ, क्योंकि next week आपको हमसे बहुत सारे new cars के reviews मिलने वाले है, मैं बता हूँ क्या के मिलने वाला है, Hero की destiny 125cc scooter आने वाली है, Santro का live launch, वो हमारे instagram पे मिलेगा और कोशिच कर रहे हैं आप तक review लाने की of the Tiago Energy and Tigger 2018, मान लीजे हमारी बात हम बहुत प्रहतन करें पर अभी तक हमारे हाथ गाड़ी नहीं आई है, वहना आपको वीडियो मिल जाता हमसे, ठीक है guys, drive safe मिलेंगे, कल फिर से, जैहिंद!